नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री नवाज शरीफ ने कहा है कि भारत आज चांद पर पहुंच चुका है, जी ट्वेंटी समिट होस्ट कर रहा है। भारत के पास आज खजाने में 600 अरब डॉलर है। वहीं पाकिस्तान एक एक अरब डॉलर चीन और अरब देशों सहित दुनिया भर से मांग रहा है। ऐसे में हमारी उनके सामने क्या इज्जत रह गई है? हम कंगाल होने की कगार पर हैं। नवाज ने कहा, जिन लोगों ने पाकिस्तान का ये हाल किया है वो देश के सबसे बड़े मुजरिम हैं। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की सरकार ने देश को डिफॉल्ट होने से बचाया है, वरना देश में पेट्रोल के दाम एक हजार रुपये प्रति लीटर तक पहुंच जाते। नवाज शरीफ ने देश की इस हालत के लिए retired army chief general Qamar Javed Bajwa, पूर्व आईएसआई चीफ फैज हमीद और पूर्व चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार को जिम्मेदार ठहराया है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।